रहा है। देखिए दर्शन कोण हम लोग पढ़ते हैं। दर्शन कोण जरूरी है आवर्धन क्षमता के लिए। जैसे हम लोग सरल सूक्ष्मदर्शी पढ़े हैं ना, तो सरल सूक्ष्मदर्शी की जब आवर्धन क्षमता हमको निकालना होगा, आवर्धन क्षमता, तो आवर्धन क्षमता के लिए आवश्यक है कि दर्शन कोण समझ लिया जाए कि दर्शन कोण क्या होता है। तो पहले हम लोग दर्शन कोण पढ़ते हैं, फिर हम लोग क्या निकालेंगे, आवर्धन क्षमता निकालेंगे, ठीक है। अब ये दर्शन कोण क्या होता है इसको समझिए। जैसे मान लीजिए कि यहाँ एक वस्तु है, एक वस्तु हो गया ए बी, एक वस्तु हो गया ए बी, और यहाँ व्यक्ति का आँख है। अब आँख समझ लो यही है, आँख है, आँख है, एगो आँख है, समझो ना, समझने में क्या दिक्कत है। तो पाँख वाला आँख बना रहे हैं, फीमेल का आँख है। तो देखो ये आँख, अरे समझ लो ना आँख है, हाँ उससे ज़्यादा नहीं समझो, ये दोनों मिलके ऐसे चल जाता है, ऐसे ना पाँख वाला आँख होता है, ठीक है। तो ये आँख है, तो आँख पर फोकस मत करो, इस टॉपिक पर फोकस करो। अब इस आँख से इसको देखा जा रहा है, अब ध्यान से सुनना। अब यह वस्तु इस आँख पर कितना कोण अंतरित करता है। कोण अंतरित करने का मतलब ये हुआ कि इस वस्तु के ऊपरी सिरे से इस आँख को मिलाते हुए काल्पनिक रेखा खींचेंगे और निचले सिरे से काल्पनिक रेखा खींचेंगे, और इसके बीच में जो कोण बनेगा यही कहलाएगा दर्शन कोण। ये दोनों रेखाएं क्या होती है, काल्पनिक होती हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, दर्शन कोण। अब जैसा कि आप जानते हैं कि आँख में तो उत्तल लेंस होता है, हम लोग आगे पढ़ेंगे, जब मानव नेत्र पढ़ेंगे तो उसमें बताया जाएगा कि आँख में कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस। तो ये मान लीजिए कि आँख वाला उत्तल लेंस है, ठीक है, ये उत्तल लेंस हो गया, और इसका ये मुख्य अक्ष हो गया, मुख्य अक्ष होगा ना। अब इस मुख्य अक्ष के सामने इधर कोई वस्तु रखी गई है, ठीक है, ये हो गया ए बी।
अब यहाँ पर होगा प्रकाशिक केंद्र, जब लेंस है तो प्रकाशिक केंद्र सी होगा ना। इस वस्तु से प्रकाश की किरणें चलेंगी और चलेंगी और इस लेंस पर पड़ेगा और पीछे इधर रेटिना होगा, उस रेटिना पर उसका प्रतिबिंब क्या होगा, बनेगा कहीं ना कहीं। अब जब इससे किरणें चलती हैं तो एक किरण को हम लेते हैं इसके मुख्य अक्ष पर, एक किरण को ले गए कहाँ पर, मुख्य अक्ष पर, तो मुख्य अक्ष की किरणें तो निकल जाएगी सीधे। और एक प्रकाशी, एक किरण को भेजते हैं प्रकाशी केंद्र से, हम लोग उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना पड़े हैं ना, तो एक प्रकाश किरण को कहाँ से भेजते थे, प्रकाशी केंद्र से, और एक को भेज दिए कहाँ से, मुख्य अक्ष पर। वैसे तो इस वस्तु से बहुत सारी किरणें चलेंगी, लेकिन हम सिर्फ दो ही किरण ले रहे हैं, एक नीचे वाला इसके आधार से चलने वाला किरण और एक इसके शीर्ष से चलने वाली किरण। जैसा कि अभी लिए थे ना, यहाँ पर एक आंख बनाए थे और इसके ऊपर से एक रेखा ले गए थे, काल्पनिक रेखा ऊपर वाले सिरे से, एक वस्तु के नीचे वाले सिरे से मिलाए थे ना, और कह रहे थे कि यहाँ जो कोण बनेगा वही क्या है, दर्शन कोण है। वही लॉजिक तो यहाँ भी लग रहा है। एक इसके आधार से हम रेखा लेके जा रहे हैं, रेखा ने प्रकाश किरण, तो यहाँ से प्रकाश किरण जाएगी और प्रकाशिक केंद्र से होकर आगे निकल जाएगी, और एक प्रकाश किरण कहाँ से, इसके शीर्ष से जो प्रकाशिक केंद्र से होकर जा रहा है। तो अब ये जो वस्तु है यह आंख पर इतना कोण बना रहा है, यह कोण, इस कोण को भी हम क्या कहेंगे, दर्शन कोण कहेंगे। तो दोनों दर्शन कोण ही है, ये भी आपका क्या है, दर्शन कोण है, और ये भी क्या है, दर्शन कोण है। हम लोग इसी के बारे में पढ़ना है। अब थोड़ा सोच के बताइए कि इसी वस्तु को हम थोड़ा दूर रख देते, ऐसे थोड़ा दूर रख देते, सेम वही वस्तु है, तो बताइए दर्शन कोण छोटा होगा कि बड़ा होगा? छोटा होगा, कंफर्म है ना एकदम, चेक किया जाए तो एक प्रकाश किरण को तो ऐसे ही लेंगे, तो एक रेखा तो हम लोग यही हो गया। अब यहाँ से मिलाना है किसको, प्रकाशिक केंद्र को मिलाइए, छोटा तो हो रहा है, कोण क्या होगा, छोटा होगा। पहले ये कोण बड़ा था, अभी छोटा हो गया ना। इसका मतलब कि आंख से कोई वस्तु जितना ज़्यादा दूर रहेगा उसका दर्शन कोण उतना ही छोटा होगा, ये ना मतलब हुआ। और जितना वस्तु नज़दीक आएगा दर्शन कोण क्या होगा, बड़ा होगा। अब इसी वस्तु को थोड़ा यहाँ एक बार रखते हैं, यहाँ पर रख दीजिए, तो एक तो ये किरण ठीक है जा ही रहा है, और एक यहाँ से प्रकाश किरण जाएगा तो कोण देखिएगा बढ़ नहीं गया। इसका मतलब कि दो चीज़ यहाँ से क्लियर हो रहा है कि अगर किसी वस्तु को हम देख रहे हैं और वो वस्तु बहुत ज़्यादा दूर है तो हमारे आँख का दर्शन कोण छोटा होगा, और वस्तु नज़दीक है तो आँख के द्वारा जो बन रहा है दर्शन कोण वो क्या होगा, बड़ा होगा। एक चीज़ और समझिए, जब वस्तु नज़दीक होता है तो बड़ा दिखाई देता है, वस्तु नज़दीक होता है तो कैसा दिखाई देता है, बड़ा, और दूर होता है तो छोटा। ये समझ में आ रहा है सब लोगों को? क्या ऐसा वास्तव में होता है?
कि वस्तु दूर होता है तो छोटा दिखाई देगा, नज़दीक होगा तो बड़ा दिखाई देगा। ये वास्तव में होता है इस तरह से। और हम लोग उत्तल लेंस द्वारा जब प्रतिबिंब का बनना देखे थे ना, तो उसमें याद करो कि जब जब हम वस्तु को नज़दीक ले आ रहे थे तो प्रतिबिंब का आकार धीरे धीरे बढ़ रहा था, और उसको मुख्य फोकस पर ले आकर रख दिए थे तो प्रतिबिंब चला गया था अनंत पर और बहुत बड़ा हो गया था। इसका मतलब कि तो आँख में तो हमारे उत्तल लेंस है, तो हमारे उत्तल लेंस के सामने अगर कोई वस्तु इस तरह से आ रहा है, हमारे निकट हो रहा है, तो आँख का जो दर्शन कोण है ना वो क्या हो रहा है, अभी ये दूर है तो आँख का दर्शन कोण क्या है, कम है, नज़दीक आ रहा है तो आँख का दर्शन कोण बढ़ रहा है। तो वस्तु का बड़ा होना और छोटा होना किस पर डिपेंड करता है, दर्शन कोण पर। अच्छा, मान लीजिए कि अगर पाँच सेंटीमीटर चाहे दस सेंटीमीटर का है तो क्या इसकी लंबाई घट रही है, बढ़ रही है? लेकिन वही आँख कभी इसको छोटा देख रहा है और कभी इसको बड़ा देख रहा है। जहाज उड़ता है तो क्या उतना बड़ा दिखाई देता है जितना ज़मीन पर रहता है तो हम लोग देख लेते हैं। तो उड़ता है तो दूर है ना काफ़ी, तो जहाज काफ़ी दूर है आँख से, तो दर्शन कोण क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है। दर्शन कोण छोटा हुआ तो वस्तु छोटा दिखाई देगा, दर्शन कोण बड़ा होगा तो वस्तु कैसा दिखाई देगा, बड़ा दिखाई देगा। तो वस्तु का बड़ा और छोटा दिखाई देना किस पर निर्भर करता है, दर्शन कोण पर। अब थोड़ा समझिए, अब सूक्ष्मदर्शी करता क्या है। सूक्ष्मदर्शी किसी वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है ना, तो जो चित्र बनाए थे उसको एक बार हम फिर से बना रहे हैं। एक इस तरह का उत्तल लेंस था, मन नहीं पड़ रहा है, इस तरह से था। यहाँ इसकी फोक, मुख्य फोकस था एफ वन, इधर ना एफ टू होता है। और हम उसमें पढ़े थे कि सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को लेंस के इतना करीब रखा जाता है कि उसकी दूरी फोकस दूरी से कम हो, मतलब वस्तु कहीं इधर हो, ठीक है, वस्तु इधर हो, तो एक प्रकाश किरण को आप यहाँ से ले लीजिए और प्रतिबिंब चूंकि बनाना है तो हमको तो एक को मुख्य अक्ष के समांतर लेना पड़ेगा ना, तो मुख्य अक्ष के समांतर ले लिए, ये मुख्य फोकस से होकर जाएगा, एफ टू से होकर गया, एक प्रकाशिक केंद्र से होकर लिया जाएगा, ठीक है। अब ये दोनों यहाँ पर नज़दीक हैं रेखाएं, आगे आते आते इनकी दूरी बढ़ रही है, तो जब बढ़ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये आगे जाकर कहीं मिलेंगी नहीं। थोड़ा सा और देखते हैं ये सब, यहाँ पर मान लीजिए गया, ठीक है, मुख्य फोकस एफ टू से होकर जा रहा है और ये प्रकाश किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर जा रही है, तो आगे तो कहीं मिलेगा नहीं क्योंकि इसके बीच की दूरी लगातार क्या हो रही है, बढ़ रही है। इसको जब हम पीछे की तरफ बढ़ाते हैं इधर सीधा हो रहा ना जी, मान लेना सीधा है, और इसको थोड़ा सा और पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं तो जाके मिलेगा ही मिलेगा। ऐसे यहाँ मिल रहा है ना, यहाँ पर इसका बड़ा प्रतिबिंब बनेगा ए डैश बी डैश क्या है, ये ध्यान देना। वस्तु हमारा मान लीजिए यहाँ पर है और आंख यहाँ पर है, तो दर्शन कोण इतना बनेगा थीटा। वस्तु को थोड़ा दूर कर दे रहे हैं, यही वस्तु दूर कर दिए, लंबाई चौड़ाई तो वस्तु कुछ बदला नहीं है, लंबाई जितना था उतना ही है। अब यहाँ से दर्शन कोण बनाइए तो देख रहे हैं छोटा हो गया, वस्तु का लंबाई में कहाँ बदलाव हुआ, नहीं नहीं बदलाव हुआ, लेकिन वस्तु बड़ा कब दिखाई देगा बताइए? जब दर्शन कोण बड़ा रहेगा ना तो वस्तु बड़ा दिखाई देगा, दर्शन कोण छोटा रहेगा तो वस्तु छोटा दिखाई छोटा दिखाई देगा। अब चित्र से नहीं लग रहा है कि दर्शन कोण बढ़ रहा है, चित्र से नहीं लग रहा है, लेकिन वास्तविकता यह है कि वस्तु हम का बड़ा प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है ना, इसका मतलब कि वो दर्शन कोण क्या कर दे रहा है, बढ़ा दे रहा है। और किसका दर्शन कोण बढ़ा रहा है? आँख का। कौन बढ़ा रहा है? लेंस। तो लेंस हमारे आँख का दर्शन कोण क्या कर दे रहा है, बढ़ा दे रहा है। लेंस आँख का दर्शन कोण बढ़ा रहा है तो वस्तु हमको क्या दिखाई दे रहा है, बड़ा दिखाई दे रहा है। और लेंस जो है जब दर्शन कोण घटा देगा ना तो वस्तु कैसा दिखाई देने लगेगा, छोटा दिखाई देने लगेगा। लेकिन चित्र में ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है कि दर्शन कोण हमारा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। यहाँ से दिख रहा है कि इसके लिए भी कोण यही है, अब बड़े वाले के लिए भी कोण क्या है, यही है। देखिए ना, दोनों त्रिभुज में कॉमन कोण है, यहाँ एक त्रिभुज बनता हुआ दिख रहा है, इसमें क्या है, कॉमन है। अब बड़े वाले में भी लेंगे तो कॉमन पड़ेगा ना, ये दोनों में पड़ेगा। तो चित्र में नहीं दिख रहा है कि दर्शन कोण बड़ा है कि छोटा है। तो दो चीज़ है, एक होता है सूक्ष्मदर्शी जो छोटी वस्तुओं को बड़ा करके दिखाता है, और एक होता है दूरदर्शी जो दूर स्थित वस्तुओं को निकट करके दिखाता है। सूक्ष्मदर्शी छोटे वस्तुओं को भी बड़ा कर देता है, तो इसका मतलब कि ये भी क्या कर रहा है, दर्शन कोण को बढ़ा रहा है। दर्शन कोण को क्या कर रहा है, ये बढ़ा रहा है, ठीक है। दूरदर्शी दूर स्थित वस्तुओं को निकट करके दिखाता है, तो वस्तु दूर रहेगा तो ऐसे ही छोटा दिखाई देगा, तो उसको निकट करके दिखाएगा मतलब वो भी एक तरह से दर्शन कोण को ही बढ़ा रहा है। दूर की वस्तु हमको बड़ा दिखने लगे, इसका मतलब यही हुआ ना कि वो दर्शन कोण बढ़ा दिया है। तो दूरदर्शी भी क्या कर रहा है, दर्शन कोण को बढ़ा रहा है। तो सूक्ष्मदर्शी भी दर्शन कोण को बढ़ाता है, दूरदर्शी भी दर्शन कोण को बढ़ाता है। अंतर क्या है कि यह छोटे वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनाता है और यह दूर स्थित वस्तु का नज़दीक प्रतिबिंब बनाता है, लेकिन दोनों के दोनों क्या करते हैं, दर्शन कोण को बढ़ाते हैं।
तो इसमें भी लेंस लगा होता है, यहाँ भी लेंस लगा होता है, तो लेंस ही तो दर्शन कोण को बढ़ा रहा है। तो किसी लेंस द्वारा दर्शन कोण को बढ़ाने की जो क्षमता होती है उसी को हम क्या बोलते हैं? आवर्धन क्षमता बोलते हैं। कोई लेंस कितना ज़्यादा दर्शन कोण को बढ़ा दे रहा है उसकी आवर्धन क्षमता उतनी ही क्या है, ज़्यादा है। ठीक है। अब आवर्धन क्षमता का जो सूत्र होता है, आवर्धन क्षमता, आवर्धन क्षमता किसके बराबर होता है, तो ध्यान से समझना। अंतिम प्रतिबिंब समझ रहे हैं, अंतिम प्रतिबिंब, अंतिम प्रतिबिंब मतलब ना कि जब हम दूरदर्शी से चाहे सूक्ष्मदर्शी से देख रहे हैं उस समय जो दर्शन कोण है, दर्शन कोण कब, प्रकाशिक यंत्र से देखने के बाद, प्रकाशिक यंत्र से देखने पर, देखने पर, तो प्रकाशिक यंत्र से जब हम देख रहे हैं उस समय जो दर्शन कोण है वह, और एक बार बिना प्रकाशिक यंत्र दर्शन कोण कब, बिना प्रकाशिक यंत्र, मतलब हम सीधे आंख का प्रयोग कर रहे हैं, बीच में कोई सूक्ष्मदर्शी चाहे दूरदर्शी नहीं लगाए हैं, तो बिना प्रकाशिक यंत्र, बिना प्रकाशिक यंत्र के देखने पर, दोनों में अंतर समझ आ रहा है ना। तो जब प्रकाशिक यंत्र से देखेंगे ना तो वो अंतिम प्रतिबिंब वही तो होगा, फाइनल हम वही ना देख रहे हैं जी। तो अंतिम प्रतिबिंब द्वारा बना दर्शन कोण, अंतिम प्रतिबिंब द्वारा बना दर्शन कोण और वस्तु द्वारा दर, बना दर्शन कोण, वस्तु द्वारा बना दर्शन कोण, इन दोनों का जो अनुपात होता है, इस अनुपात को हम क्या बोलते हैं, आवर्धन क्षमता। तो दोनों कोण है, मात्रक अगर लिखते हैं तो डिग्री लिख सकते हैं, ये ना होगा। तो दोनों जब कोण है, दोनों का मात्रक एक ही होगा, तो मात्रक से मात्रक कट जाएगा, मतलब आवर्धन क्षमता जो मिलेगा वो बिना मात्रक का मिलेगा। तो आवर्धन क्षमता का कोई मात्रक नहीं होता है। आवर्धन क्षमता किसको कहेंगे? प्रकाशिक यंत्र से देखने पर जो दर्शन कोण बन रहा है वह दर्शन कोण, और बिना प्रकाशिक यंत्र के देखने पर जो दर्शन कोण बन रहा है वह दर्शन कोण, इन दोनों का जो अनुपात होता है इसी को हम क्या बोलते हैं, आवर्धन क्षमता। और जिस लेंस का चाहे जिस यंत्र का आवर्धन क्षमता ज़्यादा है तो ये मान के चलिए कि वो दर्शन कोण को ज़्यादा बढ़ाएगा, और जिसका आवर्धन क्षमता कम है वो दर्शन कोण को कम बढ़ाएगा। तो जिसकी क्षमता जितनी ज़्यादा उतना ज़्यादा बड़ा दिखाएगा, और जिसकी क्षमता जितनी कम रहेगा वो उतना ही कम बड़ा दिखाएगा उसकी तुलना में। तो लिख लीजिए।